हेलो एवरीवन, आज हम करंट अफेयर्स डिस्कशन में यूएन ह्यूमन राइट काउंसिल पर चर्चा करेंगे। Basically UN human right council पिछले कुछ वीक से चर्चा में है, स्पेशली लास्ट वीक से ज़्यादा, जब रशिया को इस काउंसिल से सस्पेंड किया गया है। यूएन ह्यूमन राइट काउंसिल एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है यूएन के अंदर, और ये जिम्मेदार है ह्यूमन राइट्स को प्रमोट और प्रोटेक्ट करने के लिए वर्ल्ड ओवर में। इसके अलावा ये काउंसिल रिकमेंडेशन करती है ह्यूमन राइट वायलेशन के मामलों को लेकर, और जो भी ह्यूमन राइट मामलों को लेकर स्थिति चल रही है दुनिया भर में उस पर चर्चा आदि भी ये परिषद करती है। जैसा कि आपको पता है कि human right council UN commission human rights को रिप्लेस करके लाई गई है साल 2006 में, और 2007 में इस काउंसिल ने एक इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग पैकेज को एडॉप्ट किया था। क्या होता है ये इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग पैकेज? कभी प्रीलिम्स में आ जाए तो पता होना चाहिए कि इसमें कुछ प्रोसीजर्स और मैकेनिज्म दिए गए हैं जिसके तहत ये काउंसिल काम करती है। जैसे इसमें एक मैकेनिज्म है यूपीआर। बेसिकली यूपीआर जो है, इसके थ्रू ये काउंसिल दुनिया भर में जो यूएन मेंबर्स कंट्रीज हैं उनमें ह्यूमन राइट सिचुएशन को आकलन करती है, इवेल्युएट करती है, उनकी जांच करती है, उनका परीक्षण करती है। दूसरा इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग पैकेज में आपका है एडवाइजरी कमेटी। बेसिकली जो एडवाइज कमेटी, सलाहकार कमेटी है, ये काउंसिल की थिंक टैंक में काम करती है और ये अपना जो विशेषज्ञता है इस ह्यूमन राइट इश्यूज को लेके उसको प्रोवाइड कराती है। तीसरा है कंप्लेंट प्रोसीजर। इसके तहत कोई भी व्यक्तिगत और संस्था ह्यूमन राइट वायलेशन के मामलों को परिषद के सामने ध्यान आकर्षित करने के लिए ला सकती है। तो ये हो गए आपके इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग पैकेज इस बारे में कुछ जानकारियाँ। जैसा कि आपको पता है कि इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और 47 यूएन मेंबर स्टेट्स इसके मेंबर्स हैं। इन सबका इलेक्शन सीक्रेट बैलेट से और डायरेक्ट तरीके से यूएन जनरल असेंबली में होता है, जिसमें लगभग 193 वर्ल्ड के कंट्रीज मेंबर हैं। ये जो काउंसिल है इसके मेंबर्स इक्विटेबल ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब Latin America, Asia, Africa continent wise दी जाती है। जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे कि अफ्रीकन और एशिया से 13 सीट्स हैं, लैटिन अमेरिका और कैरिबियन से 8 है, वेस्टर्न यूरोपियन स्टेट 7 है और ईस्ट यूरोपियन स्टेट से 6 सीट्स है। इसमें एक और चीज़ है कि जो भी मेंबर चुना जाता है वो 3 साल चुनाता है और कोई भी कंट्री लगातार 2 टेन्योर इसमें इलेक्ट होती है, लेकिन तीसरे टेन्योर से पहले उसको ब्रेक लेना पड़ता है। एक और चीज़ जो हम चर्चा करी अभी कि रशिया को हाल ही में सस्पेंड किया गया, तो मे बी पॉसिबल आपसे पूछ ले कि रशिया इसका मेंबर कब बना था, तो रशिया 1 जनवरी 2021 को रशिया का टेन्योर शुरू हुआ था इसका मेंबरशिप का, जो अभी यूक्रेन संकट और यूक्रेन पे जो हमला किया गया और वहाँ पे हम देखें कि बूचा शहरों पे जो हमले किए गए, वॉर क्राइम के जो मामले आ रहे हैं, तो रशिया को इससे सस्पेंड किया गया है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वो ये है कि रशिया से पहले किस देश को सस्पेंड किया गया, तो लीबिया। तो ये पूरा जो हमने डिस्कस किया आज करंट अफेयर्स में, इसमें हमने प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से आपके साथ यूएन ह्यूमन राइट काउंसिल के बारे में चर्चा करी। धन्यवाद।